कि नमस्कार मैं हूँ आशीश राओ लाइव टीवी समाचा लोगतंत्र की आवाज में आपका स्वागत है अब रुख करते हैं कुछ एहम खबरों की तरह मोटर साइकल चोर गैंग का कियाट एस्पियों प्रिकाश ने उद्भेदन मामना सहायक थाना छेत्र का है मुहमद नियास और लकरवा पिता मुहमद गर्पार जोकी अफ़ ओफिसर कॉलोनी बुद्धुचक सहायक थाना छेत्र जिला कटिहार को बुद्धुचक से ग्रफता के पश्चात स्विकार किया और बयान लेने के बाद लॉकडाउन में काफ बंद होने के कारण ही अपने साथी बिर्जु पासवान, पिता स्चंकर पासवान, साकीन पस्चीम रोतारा हॉस्पिटल टोला बॉर्ट नमबर चार धाना रोतारा, किशन कुमार पासवान, पिता कुमार पासवान के साथ मिलकर मोटर साइकल चोरी करने लगे और चोरी काम मोटर साइकल को अभे कुमार यादो के यहां भेशने लगे, तीन माह जेल में रहने के बाद मुहमद नियास जमानत पर छूट कर बाहर निकलने पर, पुनह अपने साजियों के संपर्प में आया और मोटर साइकल चोरी करने लगा, मोहमद नियास के गिरफतारी के बाद अभे यादो के यहां चाप अमारी करने पर चोरी का रखा हुआ तीन मोटर साइकल बरामत किया गया, बरामत तीन मोटर साइकल में एक पोणिया लाइन बाजार से और किशन गन से और तीसरा उपरो जगे से चोरी की गई मोटरसाइकल बरामद हुई है कांड में शामिल तीनों अपराधी मुहम्मद नियाज और फुला कड़वा सहीद बिर्जु पासवान और केशन पासवान दोनों साकेन रोतारा थाना को गिरफतार किया गया जबकि अभय यादो भागने में सफल रहा प्रिपेश में श्राकी रिपोर्ट को जोबीश तारीक को मुट्साइकल चुरी हुई थी और जिसके समझ में साहक थाना में कांड़ेश हुआ तो सपीने पेश इसमें थाना पुरवारी के द्वारा कासी एक किवरोलादा किया गया उस गाड़ी को भुजूचक से पुशी पर इसके शाथियों का जो नाम बताया उसकी वी गिरफतारी हुई और जो गाड़ी खरदा था रहतारा चत से उसके लिए भी छपा मारी हुई वो फिडार पाया गया बट दो और मोट साइकल जो चुरी की गई ते दुसरे जिला से एक कुनिया जिला से आपाची और एक कि परामगी वी इनन दो सुषिकार किया वो सभी लोग यह चारों मिलके गाड़ी के चुरी करते हैं बीच में जेल भी गया था और छूट के आया था तो फिर वही काम करते हैं तो कि इसमें तीन बाइक बाइक ब्रामगी हुई है और तीन गिरफतारी हुई है एक अभई रहा है पुर्णिया और किसम दिनकों कि चोड़ी के मस्ताइब सब्सक्राइब यह दोनों काम करते हैं सब्सक्राइब भी खपाने काम कर सकते हैं आप उसको भी सब्सक्राइब से वह बरांदगी होगी और अग्रिफतारी हुई फिल्हाल बुल्टिन में इस सिर्फ इतना ही फिर मिलेंगे कुछ खास खबरों के साथ तब तक के लिए नमस्कार